हेलो स्टूरेंट्स वेल्कम इन गुडविल एडुकेयर तो बच्चे आज हम आपको पूरे अकाउंटेंसी में सबसे इंपोर्टेंट चेप्टर जो है जैनल यह पढ़ाने जा रहे हैं और जैनल एंट्री जो है यह पूरे अकाउंटेंसी का बेस चेप्टर है नुमेरिकल वाले के लिए अगर आपको जैनल अच्छे से समझ में आ जाएगा तो समझो पूरा अकाउंट समझ में आ जाएगा जैनल आ गया तो ना लेजर बनाने में दिक्कत होगा ना ट्राइल ब्लेंस में दिक्कत होगा ना फाइनल एकाउंट बनाने में दिक्कत होगा इसलिए बच्चे, जर्नल बेस चेप्टर है, तो जर्नल को आप अच्छे से हमारे साथ जुरिए और इसको अच्छे से सीखते हैं, चलिए बच्चे, हम आपको जर्नल पढ़ा रहे हैं, I hope आपने हमारे प्रीवियर जो भी लेक्चर हमने यूटूब पे अप्लोड किया है, रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, चलिए, जो बच्चे हमारे साथ नए जुरे हैं, पहली बार हमारे सेशन को देख रहे हैं, उनको पहले मैं अपना इंटोड़क्शन दे दू, बच्चे माइसेल्फ, चन्नन सर, बीकॉम एंड एमकॉम क्वालिफाइड प्रॉम बी एच्चिव और डैली उन्वर्सिटी में स्लेक्ट हो चुके हैं, चलिए, आप भी हमारे साथ जुरे रहे हैं, और हम आगे आपको पढ़ाते हैं, जलिए, देखें बच्चे, सबसे पहले है जाइनल, जाइनल क्या होता है? तो जाइनल एक ऐसा बुक है, जिसमें ट्रांजेक्शन पहली बार रिकौर्ड करते हैं, फस्ट टाइम रिकॉर्ड करते हैं, जाइनल एक ऐसा बुक है, जिसमें transaction business के day-to-day transaction जो भी होते हैं, उसको पहली बार record करते हैं, इसलिए बच्चे हम लोग journal को books of original entry भी कहते हैं, चलिए देखते हैं journal के बारे में, एक definition, Journal is a book of original entry, journal is a book of original entry, original entry का मतलब है जहां पे transaction पहली बार record होता है, तो journal is a book of original entry in which the transactions are recorded first of all as and when they take place, जिसमें जब transaction business का होता है, उसी समय उस book में transaction को record करते हैं, जैसे माल लो business rent पे कर रहा है, salary पे कर रहा है, commission पे कर रहा है, goods purchase कर रहा है, goods sell कर रहा है, तो जो भी transaction हो रहा है, जब incurred हो रहा है, उसी समय हम जिस book में record करते हैं, उस book को journal कहते हैं, आप देखो यहाँ पे journal के format draw है, जिस date को transaction होगा, वो date यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है बच्चे, इसके बाद particulars कॉलूम रहेगा, फिर LF का कॉलूम रहेगा, फिर debit amount, credit amount, जार्न एक ऐसा book है, जिसमें transaction को उसी समय record करते हैं, जिस समय incurred होता है, चलिए अब हम journal के features देखते हैं, journal के features क्या है, तो बच्चे, सबसे पहले है, कि journal is only a book of primary entry, journal एक ऐसा book है, जिसको हम books of primary entry भी कहते हैं, जिसमें transaction पहली बार record होता है, और journal is a daily accounting record, journal एक ऐसा book है, जिसमें day-to-day, daily का accounting record होता है, journal is a daily accounting record, in journal, transactions are recorded in chronological order, बच्चे, जार्नल में transaction हम chronological order में record करते हैं, date-wise record करते हैं, chronological order means, date-wise, chronological order means, बच्चे, date-wise, transaction journal में हम लोग date-wise record करते हैं, और journal records both debit and credit aspect, जैर से बच्चे, journal में हर transaction के दो aspect होते हैं, एक debit तो दूसरा credit, तो journal debit और credit दोनों aspect को record करता है, after journal entry, narration is given, that is description of journal, बच्चे, हर journal के बाद, हम एक narration लिखते हैं, that narration is the explanation of journal, journal के explanation को narration बोलते हैं, तो once again, journal books of primary entry है, daily accounting record, इसमें record होता है, transaction chronological order में record करते हैं, debit and credit दोनों aspect को record करते हैं, और journal के बाद narration लिखते हैं, जिसको description कहा जाता है, journal का, हाँ, screenshot लेना चाहते हैं बच्चे, तो you can take a screenshot first, कोई भी बच्चे, screenshot लेना चाहते हो, तो screenshot ले लीजिए, okay, I hope done, okay, next देखिए बच्चे, next आपका है, format of journal, journal का format क्या होता है, journal में कितने column होते हैं, क्या-क्या लिखते हैं, चलिए हम देखते हैं, बच्चे, journal में 5 column होते हैं, कितने column होते हैं, 5, ठीक है, पहला है date का column, अगेन है, परिटिकुलर्स का column, after that, LF, then amount, debit, amount, credit, journal में 5 column, date, परिटिकुलर्स, LF, debit amount, credit amount, 5 column, date column में बच्चे, जिस date का transaction होता है, वो date लिखते हैं, for example, कोई भी transaction जैसे, आज 8 जुलाई है, आज 8 जुलाई को transaction हुआ, तो 8 जुलाई को transaction हुआ, तो आज यहाँ पर 8 जुलाई लिख देंगे, 2023, ठीक है, और परिटिकुलर्स कॉलूम में हम लोग entry करते हैं, जैसे एक aspect debit, जैसे माल लो, let's imagine कि हमने rent pay किया, तो rent account debit to capital account, हमने rent pay किया, तो rent account debit to capital account, 10,000 पे किया, तो debit में 10,000 रहेगा, और credit में भी 10,000 रहेगा, आगे हम बताएंगे अभी कि यह कैसे हुआ, अभी वह समझाने के लिए लिख रहा हूँ, कि journal में एक aspect debit होगा, दूसरा credit रहेगा, और after journal हम एक narration लिखते हैं bracket में, इसको हम बोलते हैं description of journal, description of journal, हर journal के बाद एक narration लिखा जाता है, ठीक है, तो journal में आपको 5 column रहेगा, date, particulars, lf, debit amount, credit amount, ठीक है, चलिए, skin sort नहां चाते हो, तो ले लो skin sort, ओके, next, next है, explanation of journal, जो हमने explain किया वही चीज़ा आपको यहाँ पर बताया गया है, explanation of journal, पहला date column रहेगा, that is date of transaction written, जिस date का transaction होगा, वो date आप इस date column में लिखेगा, particulars column में name of account debited and created are written in particulars column, यह particulars column में बच्चे, जो account debit करेंगे, transaction में, जो account credit करेंगे, वो लिखेगे यहाँ पर, lf column, lf का फुलफर्म होता, lager folio, lf का फुलफर्म होता, lager folio, lager folio, lf column में क्या लिखते हैं, जब transaction को journal से laser में transfer करते हैं, जब transaction को journal से laser में transfer करते हैं, तो उस समय हम यहाँ पर laser का page number लिखते हैं, कि आखिर laser के किस page number में इस particular transaction को transfer किया गया है, जब transaction को journal से laser में transfer करते हैं, आपको पता होगा, नकी journal के बाद laser बनेगा, तो आखिर laser के किस page number में इस particular transaction को transfer किया गया है, वो page number यहाँ पे लिखाता है, ठीक, फिर debit amount में debit का figure, credit amount में credit का figure, ओके, if you want to take the detailed information for a screenshot purpose, you can take, अब बच्चे, हम लोग previous chapter double entry system में rules of debit and credit परहे हैं, previous chapter double entry system में rules of debit and credit परहे हैं, एक बार हम पहले वो rule आपको फिर से याद दिला दें, ताकि जब हम अब journal करेंगे, तो आपके दिमाग में पहले से सारा rule updated रहेगा, और जब हमारे साथ पढ़ोगे, हमसे पढ़ोगे, एक भी journal में problem नहीं होगा, क्योंकि हम problem का solution सिखाने वाले हैं, तो problem तो arise ही नहीं होगा, क्योंकि आप solution जानोगे, और ऐसा पढ़ाएंगे accounts, कि पूरे YouTube पे offline market में कहीं कोई teacher ऐसे नहीं पढ़ाएगा, समझ गए बात ना, इसलिए आप बने रहिएगा हमारे साथ, 10 साल से accounts पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे 95% एबब लाएं हैं, accounts तो उनको हल्वा लगता है जब हमसे पढ़ते हैं तो, हमारे coaching में accounts में सब बच्चे एकड़म बनाते रहते हैं, काते सर कहीं पोड़म ही नहीं है, क्योंकि आप ऐसा परहाते हैं कि समझा ही दते हैं बहुत अच्छे से, चलिए आप भी देखिएगा ये बात में कहां तक सच्छा ही है, चलिए बने रहिए, Rules of debit and credit, बच्चे debit credit का क्या rule है, at a glance, आपको बताये थे traditional classification, modern classification, traditional classification के according, types of accounts, personal, real, nominal, में क्या debit होगा, क्या credit होगा, तो personal account में debit receiver, credit giver, real में debit what comes in, credit what goes out, nominal में debit all expenses and losses, credit all income and gain, और वही modern classification में, assets, liabilities, assets, expense, liability, capital income, इसमें assets, expense, increase करेगा, तो debit, decrease करेगा, तो credit, liabilities, capital income, decrease, debit, increase, credit, तो अगर screenshot लेना चाहते हो, तो ले लीजिए, ओके, done, ओके बच्चे, हाँ, कुछ बच्चे comment कर रहे हैं कि सर आपका contact number चाहिए, हमें offline admission लेना है आपके center में, तो जो बच्चे हमारे offline center में admission लेना चाहते हो बच्चे, हमारे given number 8676080858 पे contact कर सकते हैं, या हमारा alternate number 7743-045542 पे हमसे contact कर सकते हैं, ठीक है बच्चे, ओके, next देखिए, अब हम लोग transaction सीखेंगे, कि किस account को debit करना है, किस account को credit करना है journal में, और यही सबसे main है, उसमें debit किसको करना है, credit किसको करना है, यह आपको समझाते हैं, ठीक है, चलिए, देखते, बने रहिए देखिए, बच्चे, सबसे पहले transaction क्या है, CRM and Sons started a business with cash 50,000, CRM and Sons business cash से start किया 50,000 cash से, 50,000 cash से business start किया, ठीक, दूसरा इसी में लिखा है, other sentence के form में, comments business with cash 50,000, बच्चे, जब किसी का नाम दिया रहे, कि CRM and Sons started business with cash, Mohan started business with cash, या direct लिखा रहे, comments business with cash, या started business with cash, comments means started, तो नाम दिया रहे, किसने start किया है, या नहीं दिया रहे, मतलब एक ही है, दोनों का, कि business cash से start हुआ, किसी का नाम दिया रहे, या ना दिया रहे, मतलब एक ही है, कि business cash से start हुआ, ठीक है, अब सुनू, जब business cash से start होगा, तो बच्चे business में cash से start होगा, तो business में cash जो है cash ये increase कर रहा है और owner जितना पैसा लगाएगा उतने से उसका capital भी बढ़ रहा है इधार देखो जब business cash से start कोई करेगा तो business में cash बढ़ेगा जितना पैसा business में आया business में cash बढ़ा और उतने से उसका capital भी बढ़ गया business में अब सुनो बच्चे अब सुनो आप तो आसा रूल की और भी ले चले आपको अब देखो कैस जो है अगर इस पांच अकाउन के कोडिंग बताओं कैस असेट्स है और एसेट्स बढ़ रहा है तो क्या बताए कि कैसेट्स बालता है क्या करते हैं डेविट करते हैं कैस असेट्स बालता है तो डेविट करते हैं और कैपिटल बढ़ता है capital increase किया तो credit करेंगे तो इनी रूल को आपको देखना है कि cash assets है assets increase किया तो क्या करना है debit capital increase किया तो credit करना है तो यहाँ पर cash debit होगा और capital credit होगा अगर आप traditional approach के according समझेंगे तो cash assets है assets real में आता है real का rule काता है what comes in debit जो आया उसको debit करो तो cash आया cash debit करो या capital personal में जाएगा personal में जाएगा personal का rule करता debit the receiver credit the giver owner giver है तो owner को ना credit करके वहाँ पर capital को credit करोगे ठीक है देखिए तो यहाँ पर owner business cash से start किया तो यहाँ पर में cash आया हमें date नहीं दिया है तो अभी मान लिए जो transaction number है वही हम आदेट है वह वन लिख दिया हम business cash से start किया फर में cash आया तो आप लिखोगे cash account a slash c को account पलते है cash account और इधर right side में सताके line से debit credit वाले को थोड़ा सा space छोड़के जिसे यहां थोड़ा सा space छोड़के यहां से start किजएगा तू लगाईएगा credit में जो कुछ भी लिखिएगा उसमें तू लगाईएगा तू capital account तू capital account cash account debit two capital account ठीक है कितना figure है 50,000 तो यहां पर debit amount में भी 50,000 लिख दो बच्चे और credit amount में भी credit वाले line के सामने 50,000 लिख दीजिए ठीक है owner ने business cash से start किया तो firm में cash आया 50,000 और owner का capital बढ़ गया cash assets है assets बढ़ता है तो debit कलते है capital बढ़ता है तो credit कलते है ठीक है rule हमेशा ध्यान में रखिएगा और दो-चार बार सुनेंगे तो याद हो जाएगा आपको अच्छे से तो जो cash बढ़ा तो cash account debit capital बढ़ा तो to capital account और बच्चे credit वाले में credit लिखते नहीं है credit वाले में credit लिखते नहीं है मतलब जब credit नहीं लिखेंगे तो यह लगाने की requirement नहीं है CR ठीक है debit वाले में debit compulsory है बट क्रेडिट वाला जो तू से start हो रहा है वही क्रेडिट लगाने की requirement नहीं है तो cash account debit to capital account जब भी business कोई owner cash से start करेगा तो फर्म में cash आएगा cash account debit to capital यदि कोई और भी assets लगाता मालो furniture भी लगाया तो cash account debit furniture भी आया तो furniture account debit to capital जो जो चीज लगाए business start करने के लिए उन सारे item को debit करोगे और उन सब के सम से capital को credit करोगे cash account debit to capital account अब narration लिखना है bracket में लिखिएगा यह transaction हो गया इसी के जस्ट नीचे ऐसे bracket में business business इस स्टार्टेड विट कैस रुपीज 50,000 बिजनेस ने पचास यार कैस से start किया गया और इसके बाद एक line ड्रॉ करिएगा बच्चे यह line जो है आपको एक transaction को दूसरे से separate कर रहा है फिर अगले डेट का यहां पर date फिर transaction फिर amount ऐसे नीचे चलते रहेगा तो सुनों एक बार फिर समझा दे business cash से start होगा तो फ़र में cash आएगा cash आएगा तो cash बढ़ेगा cash assets assets बारता है तो debit करते हैं बच्चे assets cash बार रहा है तो cash को debit करेंगे capital बारता है तो credit करते हैं इसी पॉइंट अभी उसे हमने cash को debit किया और capital को credit किया इस screenshot लेना चाहते है तो अच्छे ले लूँ अच्छे से अच्छे से अच्छे आपका purchased goods for cash 20,000 BCR cash से goods start किया गया BCR cash से goods purchased किया गया purchased goods for cash 20,000 BCR cash से goods purchased किया गया या cash purchases लिखा रहा है तो भी मतलब हुआ है goods purchasing cash purchased goods from rubbish for cash किसी का नाम दे दे और cash बोले तो भी मतलब हुआ है कि goods cash में खरीदा गया आपको directly purchased goods for cash बोले तो meaning यह है कि goods cash में खरीदा गया या cash purchases बोले तो purchase is what goods purchase के लिए उच्छे करते है cash purchase मतलब goods cash में खरीदा गया या purchase goods from ruby for cash goods ruby से cash में खलदा गया तो ruby से मतलब नहीं है क्योंकि cash में खलदा गया है अब सुनो बच्चे आप जब basic accounting term पढ़ रहे थे तो आपको एक term आया था purchases जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे उनके लिए meaning बता दे रहा हूं the term purchases is used for the purchase of goods जब भी goods खरी देंगे उसके लिए purchase वर्यूज करेंगे ठीक है तो यहाँ पे यहाँ पे goods खरीदा तो गया है तो जब भी goods खरीदेंगे चाहे cash में खरीदेंगे चाहे credit में खरीदेंगे चाहे cash में खरीदेंगे चाहे credit में खरीदेंगे goods खरीदेंगे पर्चेज वर्ड यूज करेंगे ठीक है और यहां पर कैस में खरीदे हैं तो कैस जा रहा है गुड्स खरीदेंगे तो पर्चेज वर्ड यूज करेंगे तो बच्चे पर्चेज नुमिनल अकाउंट में जाता है पर्चेज नुमिनल अकाउंट में जाता है नुमिनल का रू एक्सपेंस है तो एक्सपेंस कर बढ़ता है तो बिजनस उसको डेबिट करते हैं यहाँ पर परचेज एक्सपेंस एक्सपेंस बढ़ रहा है बिजनस में एक्सपेंस इंक्रीज कर रहा इसलिए डेबिट किये और परचेज कर रहे गुट्स तो कैस हमारा जा रहा है कैस हमारा assets है कैस हमारा assets है जो कि decrease करता है और assets decrease करता है तो credit करते हैं बचे समझो goods cash में खरीदे तो purchase वर्ड यूज करना है purchase हमारे business के लिए expense है expense बढ़ रहा है expense बढ़ता है तो debit करते है nominal का rule करता है debit all expenses या assets modern approach के recording जो 5 तरह से accounts classify कि उसमें expense बढ़ता है तो debit करते हैं cash में खरीदे cash जा रहा है तो real के recording रूल अप्लाई करो credit what go जाओ जो जा रहा है उसे credit करेंगे या उन पांच accounts के recording करो modern approach में assets घट रहा है decrease कर रहा है asset decrease करता credit तो इसी के recording हमको debit करिट करना है या आपके hint के लिए लिख दे रहे cash में खरीदना चाहे credit में खरीदना purchase को हमेशा debit करना जब भी गुड्स खरीदना तो यहाँ पे transaction number two है हम two लिख दिये यहाँ पे goods खरीद रहे हैं तो purchase account debit purchase account debit two two कैसे खरीद रहे है cash में तो two cash account two cash account कितने रुपे का goods खरीदे है 20,000 का यहाँ पे 20,000 लिख देंगे जितने goods खरीदे है वो figure यहाँ पे लिख देंगे और narration लिख दिजिए goods purchase purchased in cash rupees 20,000 narration क्या है जो sentence आपको उपर दिया गया है उसी sentence को यहाँ लिखना है description purpose से ताकि कोई समझ सके कि हाँ इसको debit credit क्या गया तो इसके transaction क्या थे यह था क्योंकि अभी तो मालो हम one by one बता रहे हैं आपको एक्जाम में question एक समझ पांचे transaction एक साथ दिया रहेगा तो उस case में आप तो entry के मल किये हो तीचे कैसे समझेंगे आपने cases का entry किया है तो या business में कोई कैसे समझेगा तो इस transaction को देखके ठीक है ठीक ना ओके नेक्स्ट बच्चे नेक्स्ट कोई बच्चे screenshot लेना जाते है तो screenshot ले लीजिए जो भी students screenshot लेना जाते है स्क्रिंसौट ले लीजिए ओके नेक्स्ट ट्राइब्स नेक्स्ट आपका पालचेज गुड्स प्रॉम रभी रुपीस 10,000 यहां रभी से गुड्स खरीद आ गया है दस यार का पालचेज गुड्स फ्रॉम रभी ओन ट्विट एक में बोला के बल की रभी से गुड्स खर तो चाहे रभी का नाम दिया रहे हैं चाहे क्रिडित लगा दे मतलब एक ही है कैस नहीं बोला इट मिन्स क्रिडित में खरीदे हैं रभी से गुड्स उधार में खरीदे हैं अभी हम आपको बताएं थे बच्चे कि जब भी आप गुड्स खरीदना तो आप क्या वर्ड वाद गुड्स रभी से खरीदे हो रभी आपका प्रस्टल एकंट में आएगा रवी यहां पे गीवर है रूल काता है देडे मिन एक्सिबर क्रडित करो दो डैविट एक्सपेंस तो पार्टेज को डेविट करना है और रभी से घरीदे Cash में खल दे, उधार में खल दे, तो रभी गीबर है, प्रेस्टनल अकाउंट के रिखोर्डिंग, रूल प्रेस्टनल का अप्लाइ कर देना, कि पर रभी, गीबर है तो करइट करेंगे, पहले आप यह आइड़्दिफाई करना यह किस अकाउंट में जा रहा है, प्रेस्टन टू रभी अब सवाल है रभी नाम है नाम में अकाउंड नहीँ लगाते हैं तू रभी बस लिखो या अकाउंट लगाना है नाम में aphastrophe S लगाने के बाद तू रबी या मत लगाओ मैं कहुंगा मत लगाओ ठीक्ब है तें स्ट्रोफी एस लगाने के बाद अधर्वाइज मत लगाओ और यहां पर लिख दो है पालचेज्ड है गोड़ से फ्रॉम रभी है और क्रेडिट रभी से उधार में खरीदे कितने का खरीदे बच्चे टेन थाउजन का ये बात लिख के छोटा सा लाइन राकल दो पर्तिकुलर्स कॉलूम में इस लाइन सेपरेट वन ट्रांजेक्शन फ्रॉम द अनधर और तेन थाउजन अमाउंट दिया है यू राइट द सेम अमाउंट इन देविट एंड क्रेडिट साइड ठीक है ले लिजी बच्चेश की इंसाट ओके नेक्स्ट लेकस्ट है पर्फोन फ़स्ट फननीचर फहर कैस्ट फिप्टीन थाउजन पर्फोन फटक ह करना फटक अख्यद आ गिया तो देखлव बच्चेश जो है यह आपका असेटस फनीचर क्या है assets है assets real account में आता है और real का rule करता है debit what comes in जो आए उसको debit करो तो furniture फर्म में आ रहा है बढ़ रहा है तो furniture को debit करेंगे या furniture assets assets बढ़ता है तो debit करते हैं जैसे समझो इसका cash में खरीदे cash भी assets है बट cash firm से जा रहा है तो जो जाता है उसे credit करते हैं credit what मैंने कहा था goods खरीदना तो purchase हो अडियूज करना furniture, machine, building खरीदना कोई assets खरीदना तो उसका नाम debit करना जो चीज खरीदे हो goods खरीदेंगे तो purchase आप कोई assets खरीदेंगे तो जो assets खरीदेंगे उसका नाम अब सुनो बच्चे तो furniture cash में खरीदा गया furniture cash में खरीदा गया तो furniture आया और cash गया furniture आया और cash गया तो furniture और cash दोनों ही real में आता है real का rule करता है debit what comes in credit what goes out debit what comes in credit what goes out जो आए उसको debit करो जो जाए उसको credit करो तो furniture आ रहा है furniture आ रहा है तो furniture को debit करेंगे और cash जा रहा है, cash जा रहा है, उसे credit करेंगे, ठीक है, इसी rule के according हम यहाँ पर entry करेंगे, transaction number 4 है, transaction 4 लिख दिये, furniture खरीद रहे हैं, तो हम furniture को debit करेंगे बच्चे, furniture account debit, और cash में खरीदे, cash जा रहा है, to cash account, furniture खरीदे cash में, तो furniture count debit to cash account, कितने में, 15,000 में, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, 15,000, जो figure हमें दिया रहेगा, हम same figure लिखेंगे, और narration लिख देंगे, furniture purchase in cash, narration जो लिखा है sentence, उसी को अपने language में लिख दो, sort करके, furniture purchased in cash, की furniture cash में खरीदा गया, और एक line draw कर देंगे, particular score room में, ठीक है बच्चे screenshot लेना चाहते है, तो screenshot ले लिजिए, अब बच्चे, जैसे आप यहाँ पर furniture खरीदे हो, ऐसे ही सोचो, कि आप machine खरीदे, building खरीदे, तो furniture खरीदे, तो furniture debit किये, यही पर machine खरीदे, तो machine debit करते, building खरीदे, तो building debit करते, मतलब कि debit what comes in, जो आए उसको debit करो, यहाँ पर furniture खरीदे, तो furniture debit किये, कभी machine खरीदे, तो machine debit करेंगे, building खरीदे, तो building debit करेंगे, clear, okay. Next. Next है, paid cash to सुभाज 6,000. बच्चे, next है, paid cash to सुभाज 6,000, सुभाज को 6,000 cash हमने pay किया, अब जा सोचो, सुभाज, सुभाज को pay किये, तो सुभाज यहाँ पे receiver है, है न जी, प्रेसनल का rule कहता है, सुभाज प्रेसनल अकाउंट में जाएगा, प्रेसनल का rule कहता है, debit the receiver, receiver को debit कर दो, तो सुभाज को हम debit करेंगे, और cash, cash बच्चे, real में जाता है, real का rule कहता है, credit what goes out, जब हम cash पे किये, तो मेरा cash गया, जब हम cash पे किये, तो मेरा cash गया, पहले तो आपको identify करना होगा, कौन कौन सा अकाउंट involved हुआ है, सुभाज को cash पे किये, paid cash to सुभाज, सुभाज को cash पे किये, तो सुभाज cash receive किया, और मेरा cash गया, तो सुभाज personal account में आता है, personal का rule कहता है, debit the receiver, तो सुभाज receiver है, इसको debit कर देंगे, और real का rule कहता है, debit what comes in, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out, तो cash goes out हो रहा है, जा रहा है, तो cash को credit करेंगे, करिए entry, transaction number 5, cash pay किये सुभाज को, सुभाज receiver है, तो सुभाज debit, अभी सुभाज नाम है बच्चे, नाम में account नहीं लगाना है, तो सुभाज debit, या लगाना है तो first trophy है, इसके बाद, otherwise मत लगाओ, सुभाज debit, to cash, to cash account, सुभाज तो cash pay किये, तो सुभाज debit to cash account, कितना pay किये है, बच्चे, 6,000, write the same figure in the debit and credit side, क्योंकि double entry system के according, debit और credit ब्राबर होता है, और narration लिख दो, कि cash paid to सुभाज, रुपी 6,000, 6,000 रुपया cash सुभाज को pay किये, ठीक है बच्चे, note it, take a screenshot first, जुआ है, आए, बच्चे, नेक्स्ट, नेक्स्ट है, पैट रेंट फोर hon抓 हमने रेंट पे किया चार सो यह रेंट पेट्टू लेंहलोड चार सो रेंट पेड बोले यह रेंट पेड बोले मतलब एक ही है कि रेंट पे किया गया रेंट किसको पे किया गया matter नहीं करता है हमने रेंट पे किया हमने रेंट पे किया मतलब ये है किसको पे किया भाई पे तो मकान मालिक को ही करोगे तो उसके नाम से क्या मतलब है रेंट पे किया गया बच्चे रेंट हमारे business का expense है और expense जाता है nominal में nominal का rule कहता है debit all expenses तो expense हुआ तो rent को debit करेंगे rent pay किये तो पैसा गया, पैसा गया, cash गया, cash real में आता है और real का rule कहता है credit what goes out, credit what goes out, जो जा रहा है उससे credit करो तो cash जा रहा है इसलिए cash credit किये, rent expense है, तो expense nominal में आता है nominal का rule कहता है debit all expenses, तो cash को debit किये, sorry rent को debit किये cash, cash real में आता है, real का rule कहता है debit what comes in credit what goes out debit what comes in credit what goes out, कोई ची आए तो debit जाए तो credit, तो cash जा रहा है cash credit करेंगे, तो entry करिए, note किजिए six transaction का, rent pay किये, तो rent pay किये तो rent expense है, rent account debit, rent account debit, pay किये तो cash गया, two cash account, two cash account, कितना pay किये है 400, right the same figure in the debit and credit aspect, ठीक है, नरे से लिखिये, rent paid in cash, rupees 400, 400 रुपिया rent pay किया, cash में, अब देखो बच्चे, यहाँ पे rent expense है, तो rent pay किये, तो rent debit किया आपने, salary pay करोगे, तो salary debit करोगे, commission pay करोगे, तो commission debit करोगे, जो चीज पे करोगे, उस expenses को, उस item को debit करोगे, क्योंकि rule कहता है, debit all expenses, ठीक है, चलिए, note किजिए, screenshot लेना है, ले लीजिए, हाँ, given number पर contact कर सकते हैं, offline classes के लिए, given number के लिए, offline classes के लिए, आप contact कर सकते हैं, हमारे, हमारा goodwill educator का offline center लंका पे है, लंका थाना के जस्ट बगल में, याद रखना बच्चे, ये लंका थाना, अथाना के जस्ट बगल में, main road पे goodwill educator coaching, ठीक है, ये थाना है, और थाना के जस्ट बगल में, goodwill educator coaching है, just satay हुए main road पे, पूरे उत्तर प्रदेश में, सबसे बढ़िया commerce coaching है, goodwill educator, एक बार join करिए, और 12th में 95% से, इबब लाईए और BHU और due में admission लीजिए, ठीक है, और हाँ, contact करने के लिए, हमारे given number 8676080858 पे contact कर सकते हैं, या हमारा second number 7743-045542 पे आप हमसे contact कर सकते हैं, ठीक है, तो आप आ सकते हैं हमारे offline center पे, Google map पे आपको location मिल जाएगा goodwill educator का, YouTube channel पे मिल जाएगा, play store पे goodwill educator का app, download कर सकते हैं, Instagram पे follow कर सकते हैं goodwill educator को, चली बच्चे, next देखते हैं, next कह रहा है, sold goods for cash 13,000, goods cash में बेचे 13,000 में, cash sales 13,000, goods cash में बेचे या cash sales बोले, cash sale का मतलब भी होता है, goods sold in cash, goods sold to service for cash, goods service को cash में बेचा गया, इन तीनों ही sentence का मतलब सेम है, कि goods cash में बेचा गया, किसको cash में बेचा गया, उसके नाम से कोई मतलब नहीं है, हमने goods cash में बेचा, तो बच्चे, basic term में मैंने पढ़ाया था, sales, the term sales is used for the sale of goods, जब भी goods बेचते हैं, उसके लिए sales word यूज करते हैं, जब भी goods बेचते हैं, उसके लिए क्या word यूज करते हैं, sales, तो हमने यहाँ पे goods बेचा, sell किया, sales nominal में जाता है, nominal का rule करता है, debit all expenses, credit all income, तो यहाँ पे sales income है, sales का है बच्चे, income है, income बढ़ रहा है, credit करेंगे, और goods बेचे, कैसे बेचे है, cash में, cash real में आता है, real का rule करता है, debit what comes in, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out, तो यहाँ पे cash बेचे, तो cash comes in है, cash आ रहा है, ठीक है बच्चे, आ रहा है, तो debit करेंगे, ठीक है बच्चे, ध्यान सुरो, goods कैस में बेचे, जब भी goods बेचना, चाहे cash में बेचना, चाहे credit में बेचना, goods बेचना, तो sales लिखना उसके लिए, journal में credit, जब goods बेचना तो, और cash में बेच रहे हो, पैसा आ रहा है, याद रखना, पैसा आए तो debit, अज़ाए तो credit, पैसा आए तो debit, अज़ाए तो credit, तो goods बेच रहे हैं, पैसा आ रहा है, तो बच्चे, debit what comes in cash आ रहा है, cash account debit, cash account debit, आग goods बेच रहे हैं, क्या वाइड यूज करेंगे, sales, तो यहाँ पे लिखना, two sales account, two sales account, ठीक है, कितने में बेचे हो बच्चे, 13,000 में, write the same amount in the debit and credit side, और नहीं सल लिखिये, goods sold in cash, rupees 13,000, 13,000 cash में goods बेच आ गया, 13,000 cash में goods बेच आ गया, ठीक है, note कर लिजिए, want to take a screenshot, take fast, screenshot लेना चाते हो बच्चे, ले लो बच्चे, next, sold goods to mahes, sold goods to mahes 15,000, goods mahes को बेचे, अब यहाँ पे देखो, goods बेचे, तो sales word यूज करना है, sales income है, तो income को credit करोगे, sales income है, तो income को credit करोगे, किसको बेचे, mahes को, mahes personal में आएगा, mahes personal account में आएगा, personal account में receiver, giver देखना होता है, तो यहाँ पे mahes क्या है, receiver है, mahes क्या है, transaction में receiver है तो receiver है तो debit the receiver तो महेश को debit करेंगे तो बच्चे goods बेचेंगे किसको बेचे हैं महेश को बेचे हैं क्या cash में बेचे नहीं कैसे बेचे हैं credit में बेचे हैं तो महेश receive कर रहा है goods महेश को debit करो debit the receiver महेश receive कर रहा है तो महेस debit करो, नाम है account नहीं लगाएंगे, और goods बेचते हैं, तो journal में sales को credit करते हैं, तो महेस debit to sales account, महेस debit to sales account कितने का बेचे हैं बच्चे, 15,000 का बेचे हैं, 15,000 debit में, 15,000 credit में, और नरेशन लिखिये, goods sold to mahas, goods महेस को बेचा गया, चाहे credit लिखा रहा है, चाहे नाम दिया रहा है, मतलब एक ही है, अगर cash नहीं बोला, it means नाम दिया रहा है, मैं इस credit में बेचा हूँ, goods बेचा, goods बेचे, तो journal में sales credit करना, goods खरीदे, journal में purchases debit करना, goods खरीदे, journal में purchases debit करना, goods बेचे, journal में sales credit करना, ठीक है अब आपने उधारेंं बीचा है महें रिसीबर है डेबिट्डरी सिबर महेंश डेविट हाट। सेली अकाउंट नेक्स्ट ढ़ेंसों ले स्काइब उसंट के अल sudah लो जैनल को बिस्काओ नहीं की कि होगे दिश्बसक्राइब नहीं की म Families यदी यो सबस्काइब कर लो यया से दस six मिला महरे से जहना टो महले तो यहां पर कैस हमारे पास आया कैस रियल में आता है रियल में देखना होता है कमसिन और गोज Monsieur मिला तो कैस महेसे भी के सकंस है के सकंसिन है एसे आ रहा है तो जो आता है उसको debit कल दिये और महेश से मिला महेश महेश personal account में आता है और personal का rule देखना होता है receiver और giver को तो महेश से cash receive हुआ तो महेश यहाँ पे giver है महेश यहाँ पे giver है रूल करता है credit the giver महेश को credit कल दो तो बच्चे महेश से cash मिला entry करेंगे cash आया हमारे पास debit what comes in cash आ रहा है तो cash को debit करेंगे और महेश से cash मिला महेश यहाँ पे giver है two महेश two महेश नाम है account नहीं लगाएंगे कितना मिला है 10,000 ठीक है महेश से cash मिला है आप यहाँ पे लिख भी लीजिए कि cash received from महेश कि महेश से cash receive हुआ ठीक है महेश से cash receive हुआ cash आया real का रूल करता है comes in debit मतलब real item आये तो देखना comes in है कि goes out है यहाँ पे comes in है debit what comes in cash को debit कल दिये महेश personal में जाएगा personal में receiver giver देखना होता है तो महेश यहाँ पे giver है because he is giving cash in this transaction so he will be created in journal want to take a screenshot take fast want to take a screenshot take fast next है बच्चे next है withdraw withdraw cash from office for personal use 7,000 business के office से cash withdraw किये 7,000 तो जब business के office से cash withdraw किये तो firm में cash आ रहा है firm में cash आ रहा है sorry business के office से cash personal use के लिए withdraw किये तो firm से cash जा रहा है आ नहीं रहा है जा रहा है ओनर ने business के office से personal use के लिए withdraw कर लिया तो firm के draw से cash गया तो जो ही बच्चे personal use आए उसके लिए word use करना drawing ठीक है और drawing करने से capital decrease होता है personal में आप परे थे कि debit the receiver credit the giver यहाँ पर owner receive कर रहा है तो owner को debit ना करके drawing को debit करेंगे और cash business से जा रहा है गो जा उट है cash तो cash जब जाएगा तो credit करेंगे ठीक है दी से डेविट दी से ड्रॉइंग डी से डेविट ओनर प्रेस्नल यूज के लिए cash विड्रो करेंगा तो drawing वर्ड यूज करेंगे ठीक है तो यहाँ पर लिखिए ड्रॉइंग अकाउंट डेविट और cash जा रहा है टू कैस अकाउंट किता विड्रो किया है 7000 जब ओनर प्रेस्नल यूज के लिए cash विड्रो करेंगा तो drawing अकाउंट डेविट टू कैस नहीं सल लेखिए cash विड्रो for personal यूज for personal यूज की ओनर ने personal यूज के लिए 7000 रूपीज cash विड्रो किया तो जब ओनर प्रेस्नल यूज के लिए cash विड्रो करेंगा उसके लिए drawing विड्रो करेंगे और drawing करने से capital घटा है तो capital को ना घटा के drawing को डेविट करना है drawing debit to cash यह देखो owner cash निकालेगा business के drawl से तो cash तो जाएगा और cash real का rule करता credit what goes out कह जारा cash create करेंगे और जब भी प्रेस्नल यूज के लिए विड्रो करेंगा तो drawing word यूज करना है डी से drawing डी से डेविट डी से drawing डी से डेविट होगा तो बच्चे जब भी प्रेस्नल यूज के लिए एक दिन में आप 10 transactions समझेगा 10 transaction जब समझेंगे तो अच्छे से journal क्लियर होगा और आगे फिर आपको next lecture part 2 में मिलेगा next content और जो भी बच्चे हमारे चैनल पर को अभी तक like नहीं किये हैं वीडियो को आप like कर लिजे subscribe नहीं किये subscribe कर लिजे हाँ और अपने पांच दोस्त बेस्ट फ्रेंड जो हो जिनको आपको लगता है कि class में इसका जर्नल अच्छा नहीं है उसको share कर दो उसका भी भला हो और हम teachers का content हर बच्चे तक पहुंश सके ठीक है बच्चे तो आपको ऐसे जो भी दोस्त लगते हैं कि class में यह lecture share कर दो और डेली बोलो जॉइन करने के लिए हमारे सेशन को देखने के लिए ठीक है बच्चे थैंक्यू जैहिन